हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी लोगों का चैनल में स्वागत है। आज हम Tense का कुछ क्वेश्चन करेंगे जो एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और ये, ये सीरीज चल रहा है, ठीक है, Tense का सीरीज चल रहा है जो एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। हम क्वेश्चन के साथ साथ जो उसका रूल है, जो कॉन्सेप्ट है, उसको समझेंगे, ठीक है। आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपका ग्रामर स्ट्रांग होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। सेंटेंस को ध्यान से पढ़िएगा, क्या लिखा हुआ है। Choose the correct option and answer the following questions. Okay, question number 1 में क्या लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िए। She dash when she hear the news. Okay, देखिए H E A R, hear मतलब सुनना होता है, ठीक है। जो ऑप्शन में दिया हुआ है was weeping, wept, had wept, weep मतलब रोना होता है, ठीक है। तो देखिए अम, मैं पहले दो रूल बता देता हूँ। देखिए, two action taking place simultaneously, मतलब जब दो एक्शन, पास्ट की बात कर रहा हूँ, जब दो एक्शन पास्ट में होता है एक साथ, ठीक है। जैसे, अ, अगर मैं, अ, बोलूं कि while they danced we sang songs, मतलब देखिए टू एक्शन हो रहा है, क्या ना मैंने, उन लोगों ने क्या नाचना शुरू किया और उसी टाइम पर वी सैंग सॉन्ग्स, हम लोग गाना भी शुरू किया, ठीक है, गाना गाना भी शुरू किया, ठीक है। मतलब two action taking place simultaneously. तो समझ लेना कि अगर इसमें ना पास्ट में रहे, पास्ट इंडिफिनाइट में, तो ये वाला जो सेंटेंस होगा ना वो पास्ट इंडिफिनाइट में रहेगा, ठीक है। और एक, और एक रूल होता है कि two action where the first action leads instantly to the second action, मतलब एक कार्य संपन्न होते ही तत्काल यदि दूसरा काम, अ, शुरू हो जाता है, आरंभ हो जाता है, ठीक है। जैसे when he called me a rascal, उसने मुझे क्या किया, रास्कल बुलाया, तुरंत उसके बाद मैंने उसको एक चांटा मारा, I hit him, ठीक है। तो ये वाला और ये वाला पास्ट इंडेफिनाइट में रहता है ये वाला, तो ये वाला भी लगा देना पास्ट इंडेफिनाइट में। एक काम शुरू हुआ और उसके बाद दूसरा काम शुरू हो गया। जैसे when he called me a rascal I hit him, ठीक है। और एक वाला क्या बोला मैंने, दो एक्शन एक साथ जब शुरू होता है, जैसे while they danced we sang songs, ये वाला भी वही एक साथ शुरू हुआ रहा, देखिए दो काम। She dash when she heard the news, मतलब वह न्यूज सुनकर रोने लगी, बोल सकते हो इसका मीनिंग, क्योंकि देखिए यहाँ ये वाला इसी की ना बात हो रहा है, सी, तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, वेप्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना रूल? देखिए फिर से बता देता हूँ, ये वाला देखिए सिंपल पास्ट में है तो ये वाला भी सिंपल पास्ट में होगा। इसका सेंस यही निकल रहा है कि two action taking place simultaneously, एक साथ दो एक्शन हो रहा है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, टू पर आ जाइए। क्या लिखा हुआ है, every morning he dash for a walk. Okay, तो जो ऑप्शन दिया हुआ है was going, went, had gone. देखिए ये जो हैड गन है ना, ये पास्ट परफेक्ट में दिया हुआ है, ठीक है, हैड गन पास्ट परफेक्ट में दिया हुआ है, इसको काट दो, ये नहीं होगा। वाज गोइंग ये वाला भी काट दो, पास्ट कंटिन्यूअस में लिखा हुआ है वाला काट दो, वेंट होगा। क्यों? देखिए एवरी मॉर्निंग मतलब पास्ट की डेली रूटीन के बारे में बोल रहा है। Every morning he went for a walk, वो क्या फॉर अ वॉक के लिए जाता है, पास्ट की बात हो रही है, तो डेली रूटीन का शो हो रहा है, तो पास्ट इंडेफिनाइट या सिंपल पास्ट का यहाँ होगा, ठीक है, मतलब we to लगेगा। पास्ट इंडेफिनाइट में क्या होता है, we to लगता है, ठीक है, सब्जेक्ट के साथ, तो ही वेंट हो जाएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िएगा। I dash he mister day, यहाँ पर देखिए had met past perfect use नहीं होगा। क्यों यूज नहीं होगा? क्योंकि यहाँ स्टडी है, ठीक है। वॉच मीटिंग भी नहीं होगा, पास्ट कंटिन्यूअस भी यूज नहीं होगा, क्योंकि स्टडी है। जब स्टडी लास्ट मंथ ये सब रहता है तो समझ लेना एक पास्ट इंडेफिनाइट का यूज होगा, ठीक है, मतलब सिंपल पास्ट का यूज होगा, ठीक है। तो मेट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर मेट हो जाएगा। I met him study मतलब मैंने काल उसे मिला था, बोल सकते हो काल उसे मिला, ठीक है, मतलब बीता हुआ काल स्टडी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़िए, ये वाला देखिए, when I dash the door the cat ran away. मैं एक रूल है उसको फिर से बता देता हूँ। Two actions where the first action leads instantly to the second action, मतलब एक कार्य संपन्न होते ही तत्काल यदि दूसरा कार्य आरंभ हो, ठीक है, पास्ट की बात मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। जैसे when he called me a rascal, देखिए मैंने क्या लिखा यहाँ, मैंने क्या लिखा यहाँ पर, या फिर मैंने क्या बोला, ही कॉल्ड मी, मतलब पास्ट इंडिफिनाइट की बात हो रहा है। When he called me a rascal I hit him, तभी मैंने उसको एक चांटा मारा, ठीक है, जैसे ही वह मुझे रास्कल बोला मैंने उसको एक चांटा मारा, ठीक है, मतलब पास्ट की दो एक्शन एक के बाद एक हो रहा है, ठीक है। तो उसमें ना ये वाला और ये वाला, देखिए पास्ट की टू एक्शन, ये वाला क्या होगा ना we to लगेगा मतलब पास्ट इंडेफिनाइट, और ये वाला भी we to लगेगा मतलब पास्ट इंडेफिनाइट, ठीक है, मतलब two action यहाँ पर क्या सेंटेंस क्या था, when I dash the door, मतलब यहाँ पर ओपनिंग भी नहीं होगा, ओपनिंग भी नहीं होगा, हैड ओपेंड पास्ट परफेक्ट भी नहीं होगा, क्या हो जाएगा ओपेंड, मतलब when I opened the door, मैंने जैसे ही दरवाजा को खोला उसी टाइम ना जो कैट था, बिल्ली था, वह बाहर निकल गया या भागा बोल सकते हो। मतलब दरवाजा खोला मैंने तो उसमें भी बी टू लगा, और रैन वे मतलब बी टू लगा, मतलब भागा, कैट मतलब ये भी पास्ट इंडेफिनाइट और ये भी पास्ट इंडेफिनाइट, मतलब ओपन हो जाएगा, ठीक है। फिर से बता देता हूँ, two action where the first action leads, leads instantly to the second action, मतलब एक कार्य संपन्न होते ही तत्काल यदि दूसरा कार्य आरंभ हो, ओके, तो उसमें ये वाला भी पास्ट इंडेफिनाइट में होगा और ये वाला जो सेंटेंस होगा वो भी पास्ट इंडेफिनाइट में होगा। देखिएगा ये वाला देखिएगा पास्ट इंडेफिनाइट में है तो ये वाला भी पास्ट इंडेफिनाइट में होगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, हम क्वेश्चन के साथ, अ, जो रूल है, जो कॉन्सेप्ट है उसको भी समझेंगे, ठीक है। देखिए while they dash we sang song, अभी बताया, ये वाला देखिए बी टू मतलब पास्ट इंडेफिनाइट में है तो ये वाला भी पास्ट इंडेफिनाइट में होगा। क्यों? क्योंकि एक कार्य मतलब एक कार्य खत्म होते ही दूसरा कार्य जब शुरू हो जाता है पास्ट में, या फिर जब एक साथ टू एक्शन होता है, ठीक है। वाइल दे डांस्ड, यहाँ डांस नहीं होगा, ठीक है, और हैड डांस्ड पास्ट परफेक्ट भी नहीं होगा, डांस्ड मतलब वाइल दे डांस्ड, ठीक है, वी सैंग सॉन्ग्स, ये भी पास्ट इंडेफिनाइट होगा और ये भी पास्ट इंडेफिनाइट होगा, ठीक है। इसका जो सही आंसर होगा डांस्ड हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स में आ जाइए, क्या लिखा हुआ है सेंटेंस को ध्यान से पढ़िएगा। While the girls dash the boys switched off the music system, देखिए हैड डांस्ड नहीं होगा, पास्ट परफेक्ट में नहीं जाएगा और डांस को भी काट दीजिए, ठीक है, बी वन तो नहीं लगेगा। देखिए द बॉयज स्विच्ड ऑफ, ये क्या है, पास्ट इंडिफिनाइट में है, बी टू लगा हुआ है, पास्ट इंडिफिनाइट में है, तो ये वाला भी क्या होगा, पास्ट इंडिफिनाइट में होगा। अब क्यों होगा, क्योंकि टू एक्शन एक साथ हो रहा है। देखिए वाइल द गर्ल्स डांस, जो गर्ल्स है वो नाचना शुरू किया बोल सकते हो, ठीक है, उसी टाइम पर क्या हुआ, the boys switched off the music system, लड़कों ने क्या किया, बंद कर दिया, switched off the music system, ठीक है। टू एक्शन पास्ट में हो रहा है और एक साथ, ठीक है, तो दोनों जो एक्शन हो रहा है वो भी पास्ट इंडेफिनाइट में होगा, बी टू ए बी वाला भी होगा पास्ट इंडेफिनाइट में और इसमें भी बी टू का यूज होगा, मतलब पास्ट इंडेफिनाइट। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, question number seven, question number seven में क्या लिखा हुआ है ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है।
She dash college last year, अभी मैंने रूल बताया, last year, yesterday, last month, ये सब रहे तो समझ लेना कि वो पास्ट इंडिफिनाइट में जाएगा, ठीक है। मतलब किसी पॉइंट पर ख़त्म हो चुका है वो वाला, ठीक है। She dash college last year मतलब वॉच लिविंग, वॉच लिविंग मतलब पास्ट कंटिन्यूअस में तो नहीं जाएगा, ठीक है। लेफ्ट, ये लेफ्ट ही होगा क्योंकि we to लगता है पास्ट इंडिफिनाइट में या सिंपल पास्ट में बोल सकते हो, हैड लेफ्ट तो नहीं होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा लेफ्ट। लास्ट ईयर है ना, लास्ट ईयर, लास्ट मंथ, ये सब रहने से we to ही लगा देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं एट पर, क्वेश्चन नंबर एट में क्या लिखा हुआ है देखिए, I dash to Bhopal next week, या ये वाला एक अच्छा रूल है, ठीक है, ये वाला एक अच्छा रूल है। देखिए यहाँ पर we to मत लगाना, क्यों, सेंटेंस को ध्यान से पढ़िए, फ्यूचर की बात हो रही है। Next week, I dash to Bhopal next week, मैंने पहले ही बता चुका हूँ कि क्वेश्चन के साथ जो कॉन्सेप्ट है और जो रूल है हम उसको समझेंगे, पढ़ेंगे, जानेंगे, ठीक है। तो चलिए ये जो रूल है उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए ये किसी प्लान, फ्यूचर प्लान के बारे में बात हो रहा है। देखिए I dash to Bhopal next week, next week मतलब फ्यूचर के बारे में बात कर रहा है, तो क्या होगा ना, एम गोइंग पास्ट मतलब पास्ट में नहीं जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में जाता है, जो डेफिनेटली होता है और जो ना नियरेस्ट प्लान होता है फ्यूचर के लिए, ठीक है। तो उसमें ना प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यूज होता है, ठीक है, एम गोइंग होगा। देखिए I am going to Bhopal next week मतलब फ्यूचर की बात हो रही है लेकिन डेफिनेटली है और प्लान है, प्लानिंग, प्लानिंग वाला फ्यूचर, ठीक है। I am going to Bhopal next week मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूअस में जाता है, आई के साथ एम लगेगा, आई के साथ एम लगेगा और we four या V one plus I N G बोल सकते हो, ठीक है। I am going to Bhopal next week, ये वाला जो रूल है इसको याद रखना, ठीक है। जो प्लान फ्यूचर होता है, ठीक है, जो नियरेस्ट होता है उसमें क्या होता है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यूज होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number nine, question number nine में क्या लिखा हुआ है, I dash TV when had arrived, I dash TV when had arrived, ये वाला भी एक रूल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन को ध्यान से पढ़िए, ये वाला एक रूल है, मैं इसको भी समझा देता हूँ, पहले मैं समझा देता हूँ रूल को, ठीक है। देखिए टू To express actions going on at the same time when another action takes place. समझा देता हूं कि मान लो कोई एक्शन पास्ट में हो रहा है, ठीक है, फिर उसी टाइम पर दूसरा एक्शन, दूसरा एक्शन होता है, तो उसमें ना जो फॉर्मर एक्शन होगा, जो फास्ट एक्शन होगा, वो वाला पास्ट कंटिन्यूअस यूज होगा, ठीक है, और जो लेटर मतलब बाद वाला होगा वो पास्ट इंडिफिनाइट में होगा। मैं समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ना एक काम हो रहा था पास्ट में, उसी टाइम पर had arrived, when had arrived, I dash TV when had arrived. शायद ये मिस्टेक है, शायद इसमें ना मिस्टेक है, when dad arrived होगा क्या, यहाँ पर हैड नहीं होगा, डैड डी ए डी, यहाँ पर डैड कर लीजिएगा, पिताजी डैड, हैड नहीं होगा, ठीक है। I dash TV when dad arrived, मतलब डैड, जो डैड है ना पिताजी है वो पहुंचे, मतलब एक काम चल रहा था, ठीक है, मतलब वॉच वॉचिंग हो जाएगा, ठीक है। ये वाला क्या होगा, पास्ट कंटिन्यूअस, पहला वाला जो काम होगा वो पास्ट कंटिन्यूअस, मतलब एक काम चल रहा था, I was watching TV when dad arrived, और ये वाला पास्ट इंडेफिनाइट में होगा, ओके। मतलब मैं फिर से रूल को बता देता हूँ, to express actions going on at the same time when another action takes place, मतलब एक काम हो रहा था उसी टाइम दूसरा काम, मतलब देखिए ये वाला काम हो रहा था ना, I was watching TV when dad arrived, मतलब ये वाला क्या होगा, ये वाला जो होगा ना वो पास्ट कंटिन्यूअस में होगा, और दूसरा वाला जो एक्शन होगा वो पास्ट इंडेफिनाइट में होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका जो आंसर हो जाएगा बी वाला हो जाएगा, बी। आगे बढ़ते हैं टेन पर। टेन में क्या लिखा हुआ है, सेंटेंस को ध्यान से पढ़िए। After she dash her breakfast she went to work. देखिए अब कंफ्यूज नहीं होंगे। देखिए after she dash her breakfast she, ये तो यहाँ भी सी है यहाँ भी सी, एक ही पर्सन के बारे में बोल, बोला जा रहा है, ठीक है। तो फटाफट हम कर लेते हैं, एट हो जाएगा, we to लगेगा, मैंने पहले ही बता चुका हूँ। Two action taking place simultaneously, जब एक साथ होता है, देखिए after she ate V two लग जाएगा, पास्ट, पास्ट में, पास्ट इंडेफिनाइट वाला यूज हो जाएगा। देखिए ये वाला भी पास्ट इंडेफिनाइट में है, she went to work, okay, ये वाला पास्ट इंडेफिनाइट में है तो ये वाला भी पास्ट इंडेफिनाइट में हो जाएगा। A T E eight, E A T eight मतलब खाना, इसका we to क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, A T E ate, had eaten नहीं होगा, पास्ट परफेक्ट में नहीं जाएगा, वॉच ईटिंग भी नहीं होगा, ठीक है।
फर्स्ट वाला क्वेश्चन से आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ये वाला भी तो वही वाला है, देखिएगा। She dash when she heard the news, ये वाला भी, यहाँ भी सी मतलब एक ही के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। She wept when she heard the news, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कम है लेकिन जो कॉन्सेप्ट रूल बताया वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।